अल्लो एव्रिवन विल्कम बैक तो मार्य योटूब चल्ल विद्यापाट श्राला आज के इस वीडियो में हम देखने वाले क्लास तेंथ का एक बहुत इंपॉर्टेंट चाक्टर है मारे पास फ्रम डियरिया और फ्रैंक मारे चाक्टर है यह हमारे लिए प्रम ने चाक्ट और दूसरा गुक है, Footprint Without Feet देखें, दोनों गुक है, हमें दोनों गुक की question answer, like chapters पढ़ने होंगे तो हमारा जो first book है, first slide उसका chapter number 4 है, from the diary of Annie Frank जिसका आज है very short question answer देखने हैं, ठीक है, explanation already channel पर पढ़ा है अगर आप इस chapter का explanation देखना चाहते हो, तो आप जाके channel को visit कर सकते हैं, ठीक है, दीखें सबसे जरूरी बात हैं, अगर आप chapters के very short answer, या फिर अगर मैं कहूं आपसे, अगर chapters के summary को पढ़ते हों अच्छे से, तो कोई पर question है, question अगर twist करके आते हैं, फिर भी आप answer easily दे पाऊंगे, तो matter यह करता है, आपको school में तो chapters पढ़ाया चाते होंगे, matter यह करता है, आप घर पे, जितना हो से कि उसके summary को पढ़िए, detail summary पढ़िए, point 5 summary पढ़िए, उसके पाद MCQ को solve करिए, फिर very short question answer, उसके short long way thinking about the question, questions तीक है, आँज के इस video में very short question आप से दीखने वाले है, chapter number 4, from the diary of any friend, उससे पहले, अगर थोड़ो से chapter तो आपको quick सा review दूँ, तो दीखे, यह हमारा chapter पुरो world world second के उपर भी है, world world second के उपर, okay, तीखे, हमारे autobiography है, कि इसके इस story के main character है, तीखे, एक autobiography, okay, इस story नहीं पूल सकते हो, इक autobiography, autobiography को मतलब क्यों होता है, self written, कोई ऐसी story जो आपने खुद लिखी हूँ, उसे बुलते है, autobiography, जिससे मिंदी में आत्मक अथार गयाते है, okay, याद रखेंगे, यह incident कब हो था, world world second के देखे, और यह जो हमार एक autobiography से लिया लिए, नमबर थार, आप देखे, इस में एक बहुत अच्छी बात की गई है, diary के उपर, तो आप से सीधा सो question पूछ सकते है, कि diary, एने जो मारी थी, उनको diary किस ने दिया था, और कब दिया था, तो उनके 13, मतलब तेरवे birthday पे दिया था, डारी, किस ने दिय आपने, clear? यह भी याद रखिएगा, इंडियाट कोशिन पूछ सकते है, जो हमारी एने दिया वो जूष दो थी, ठीक है, तो पूरी इस दोरी आप पारे होंगे, जैसे हम इंडियन से वो जूष योग थे, पहला question है, how old was एने, पहला बहुत important question पूछ हो गया, how old was एने, ए मैंने हमारी कितनी साल के दे, देखिए, सबसे जोरी बहुत पता, बच्चे कहा पूछ से मैं, इतना easy question exam मैं नहीं पूछता, मुझे भी पता, CBSC भी थोड़ा smart बन चुका है, तो इतना easy question तो नहीं पूछते, लेकिन, जो भी आपसे long question पूछी, या फिर short answer, पूछे आप उ answer में अपने add करते हो, तो इससे examiner को लगता है कि हाँ, अपने इस chapter को deeply पढ़ा है, अगर आप उस chapter question में, author का नाम भी लिपते हो, अगर answer में, तो examiner पे अपना बहुत अच्छा impression बनता है, ठीक है, चलिए, फेलो question कुछ रहा, how old was Annie, Annie किते साल के थी, she was 13 years old girl, किते साल के थी याद रखिये, 13 साल के, she was a German Jew, German Jew, तेके जर्मनी देशे, तो German Jew थी, आप दिखिये, हाला कि आपको, like DOP तो नहीं पुछे, फिर पे आपको याद रख सकते हो, 12 June 1929 से, February या फिर मार्च, confirm नहीं है, आप दोरों देख सकते हो, 9045, तो यह याद रखना हमारी, Annie कितने साल के नहीं थी, 13, number 2, what was the name of Annie's sister, अब Annie's sister, जो हमारी Annie थी, उनकी पहन को क्या नाम था, Margaret, her name was Margaret, ठीकिन, अब से यहाँ पर टारिक कोशिन पूछ करे जाता है, कि Annie की जो डारी थी, जो उनको 13th birthday पर जो मिली थी, उस डारी को क्या नाम था, उस डारी का नाम था, किती, क्या था, क किती, बता है अगसा बच्छे कंफ्यूजर जाते, किती में सुह सकता, बिली का बच्चा नहीं, याद रखिगा, किती हमारे Annie की जो डारी तो उसका नाम उन्होंने रखा था, उनकी नाम था, बता है, क्योंकि सबसे ज़्यादा ने से कॉन परशान थे, उनके मैठ्स टीच परआने भाँ बहुत ज़ together talkative ही, और talkative का मतलब क्यों हता है, talkative का मतलब हता है, one who talks very much, जो बहुत ज़्यादा बात ही कता है, उन्हें आप भोलोगे talkative, His name was Mr. Kissing We're take Anna's family migrate from Germany to, her family migrated from Germany to Holland, कहा माइगरेट होई थी हमाव कुछता है कि आए जो हमारी थी वह पेपर की पार में क्या कहती कि पेशन करिभिपल क्सदॐ होता है कि इंसानों से जादा धार में होता है लेट में टेल इवाने श्टोडी मालने जिए आपको किसी की चुगली करने हैं किसी की बारे में अगर आप किसी इंसान से खाऊगे तो इसके पेट में पचेगी नहीं को जांच आगि किसी सी माने अपनी सब करें आपर किसी को बता देंगे लुट जो इस प्रछ किसी को नहीं चाहिए और कि यहां दिसके दूभाईल को राएगा है पीपर है स्मूर्ट पीशेज है वाइव वस मिश्टर किसिंग अलॉइट विद एने से क्यों परिशान थे क्योंकि क्लास में बाते क्या करती थी ठीक है जब उनको पड़्डे पर जब डारी मिली थी तो उन्होंने फर्स्ट डारी एंट्री कब की थी शे में फर्स्ट एंट्री इन हर डारी ओन ट्वेंट जून दारी फट्टी टू वो बीकेम अनेस्ट और फर्स देडिट बहुट कोई दोस्त नीं थी पूछे में कश्यां वो बीकेम अनेस्ट अन्हेंट की तोई तोस्त का नेंग था ठीक है एने की डाइडी थी वह एने की दोस्त बने रहे and her name was Kitty उसका नाम क्या था? Kitty Which subject did एने find difficult? एने जो हमारी थी उसको कौन सा subject बहुत difficult लगा? Mathematics By the way, आपको Mathematics subject कैसा लगत? Like, you find it easy, moderate or extremely difficult Let me know in the comment section एने found mathematics difficult What prompted एने to maintain a diary? एने को क्या prompted क्या आपको सकतो किस वज़े से एने ने टारी इखना शिरू किया? एने maintain a diary because she had no friends क्योंकि पहला रेजन ही क्योंकि एने की पास कोई भी फ्रेंड नहीं थी What was the topic of the first essay Mr. Kissing asked एने to write? पहला जो topic दिया गया था एने को वो किस के उपर था? एने chatterbox के उपर What was the name of the essay on which NA had to write the second time? पहले उनका था chatterbox पर दूसरा and an incorrigible chatterbox who helped NA to write the essay in poetry? पहुत लिखने पूछता था नहीं कि NA को किसने मदद कीटे poetry लिखने में and his friend Sam what is the student's trait? बहुत एजी अच्छा है like logic question Mr. Kissing जब उससे बहुत question पूचीते हैं तो वो कहते है talking is the student's trait मतलब बाते करना बच्चों के अंदर एक trait है मतलब एक cluture है मतलब comment से बात एक बच्चे बात करेंगे और हाला कि हमारे जो बहुत बाते करती थी उन्होंने ये बताया कि उनकी जो मम्मे थी वो भी बहुत बाते किया करती थी तो वो उनको उनके मादा से इन्हारिटेड हुए था कि खुए जसली थे थार्ड अखी थासे पहला चैटर बाक्स तब दूसरा कि न्करिजिबल चैटर बोक्स अतीं आग्षिवरे अग्री जो मेरा टॉपिक था क्रेक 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 सेट मिश्रिस जाने मादा आप एक के रड़ा तर्ट आटेल था What was the name of Ernest's mother? Ernest, मतलब Ernest, अनकी चुपरस कानना, Her mother's name was Ididhik Hollender Frank. Who was Mr. Kupras? Mr. Kupras, अगों काने स्थोरी में? She was as headmistress of Ernest's school in Boatsch, चुपरस. Hier उनकी headmistress कानना, Mrs. Kupras. ठीकिंब और रीटार्स मतलब क्यों अते हैं वा टू फिफट और फिफट दो आबंस्ट्ट्ब दो इने अपने अने टो लिस्टाइटा को वो किसे ते हैं वोष वीरी अफ़ोर बालेफ वर धो दोहराबल इंस यह वहीरी लुविंग फांट अने हैं अ ने बालेफ फ्रीम ए इसी कॉश्य है कहते हैं जो बाते को किया करती थी उससे ठीक क्यों नहीं हो पा रही थी किया करती है किया करती है किया करती है किया करती थी नंबर 21 वाय दस एने कॉल टीचर्स अंप्रिक्टिक्टबल क्रीचर्स अंदियों बहुत अच्छा कुछ नहीं हमारी ने चुथी ना पाउ एक आन्तरे पालते टीचर्स को पता हैं मतलब कि वह ठीक्ट वाय गरता हो जिसubenप्स को ना कर पास mí с वह श्यां ओस तॉ प्रॉट्थी से पीम्ता में टूप्त करता है किस थीचर्स को अंधिक्ट Works को डिदेए वाइव consig 예 बात करना बच्चों का एक ट्रेड मतलब एक लग्षा रहु है बात करना बच्चों का एक ट्रेड मतलब इसको कोई टान नहीं सकता है लेकिन लेकिन जो टॉकिंग आपने इस वीडियो का इस वीडियो जोई किया होगा और आपके लिए वीडियो यूस्फूल साबित होंगे अगर आपको इस वीडियो थोड़ा से भी पसंदा था वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्काइब कर लिजेगा आपको इसकी नोटिफिकेशन मिल जाए और आप एक भी वीडियो को मिस ना करें